हेलो फ्रेंड्स, Ratlami zayka में आपका वेलकम है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए विंटर स्पेशल फूली फूली makki ki roti, urad dal और लाल चटनी की रेसिपी लेकर आई हूँ। अब आप makki ki roti आसानी से घर पे बना सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। ये मैंने एक कप urad dal ली है, ये बिना छिलके वाली दाल है और इसे हम अच्छी तरह से धो लेंगे क्योंकि इसमें पाउडर बहुत होता है। तो अच्छी तरह से हम इसे धो लेंगे और तीन घंटे के लिए इसे पानी में भिगो कर रख देंगे। ये देखिए, तीन घंटे हो गए हैं और दाल पहले से डबल हो गई है और ये हाथ से आसानी से टूट भी रही है। तो अब हम इसे कुकर में बॉईल करेंगे। तो इसे हम कुकर में डाल देते हैं। जिस कप से दाल ली थी उसी कप से हम डेढ़ कप इसमें पानी डालेंगे और हाथ से नापेंगे अगर तो ये देखिए, इसमें एक इंच ऊपर पानी डाला है मैंने, मतलब जो दाल है उससे एक इंच ऊपर पानी होना चाहिए। दाल को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ हम इसमें एक सीटी लेंगे, मतलब दाल सॉफ्ट हो जानी चाहिए। अगर ये ओवर कुक हो जाएगी तो दाल चिकनी हो जाएगी। दाल पक रही है तब तक हम छोंक की तैयारी कर लेते हैं। तो कढ़ाई में हम तीन बड़े चम्मच तेल लेंगे। जैसे ही तेल गर्म होगा इसमें एक चम्मच साबुत जीरा डालेंगे, एक तेज पत्ता और दो मीडियम साइज़ के प्याज का पेस्ट। प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, हम इसे लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। ये देखिए, प्याज अच्छी तरह से पक चुके हैं। अब हम इसमें टमाटो प्यूरी डालेंगे। तो ये मैंने चार मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे और इसमें मैंने दस से पंद्रह लहसुन की कली और एक इंच अदरक डाली थी और इसका पेस्ट बना लिया था। टमाटर को भी अच्छी तरह से पका लेंगे। ये देखिए, टमाटर ने तेल छोड़ दिया है, मतलब टमाटर अच्छी तरह से पक चुके हैं। तो अब हम इसमें सारे मसाले डालेंगे। डेढ़ चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच हींग, तीन बड़े चम्मच शक्कर। इसे हम खट्टा मीठा बनाएंगे तो इसमें मैं शक्कर डाल रही हूँ। और ये खटाई के लिए हम इसमें आधा चम्मच टाटरी डालेंगे, मतलब नींबू का सत। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
इसे भी हम लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पकने देंगे ताकि जो मसाले हैं वो भी अच्छी तरह से पक जाए। तो ये देखिए उड़द की दाल भी पक चुकी है। इसे मैंने बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं किया है क्योंकि ज़्यादा ओवर कुक करने से दाल चिकनी हो जाती है। तो इसे इतना ही पकाना है कि ये सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए ये दाल इतनी सॉफ्ट हो जानी चाहिए एकदम। अगर आप इसे ज़्यादा पका देंगे तो ये चिकनी हो जाएगी। ये देखिए मसाला भी अच्छी तरह से पक चुका है और इसमें देखिए ये मसाले में तेल अलग हो रहा है और मसाला अलग, तो मतलब मसाला भी अच्छी तरह से पक चुका है। अब हम इसमें एक कप के करीब पानी डालेंगे और इसमें एक उबाल आने देंगे। तो ये देखिए इसमें उबाल आ गया है और अब हमने जो उड़द की दाल बॉईल की है वो इसमें डाल देंगे। इसमें दो कप पानी डालेंगे। आप इसमें अपने टेस्ट के अनुसार पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं, मतलब किसी को गाढ़ी पसंद है दाल तो कम पानी डालते हैं और किसी को पतली पसंद है तो पतली, क्योंकि मक्की के रोटी के साथ थोड़ी सी पतली दाल होनी चाहिए। तो आप उसके टेस्ट के अनुसार इसमें पानी डाल सकते हैं और अपने टेस्ट के अनुसार इसमें नमक डालें। तो मैं इसमें डेढ़ चम्मच नमक डाल रही हूँ। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। ये देखिए दाल में उबाल आ गया है। तो इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और पाँच मिनट इसको और उबाल लेंगे। तो ये देखिए बहुत अच्छे से दाल एक जैसी हो गई है, अच्छी तरह से पक चुकी है। तो अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे।
Makki ki roti के साथ उड़द की दाल बहुत अच्छी लगती है। अगर आप उड़द की दाल नहीं खाते हैं तो आप इसकी जगह तुअर की दाल भी बना सकते हैं। और ये देखिए दाल कितनी बढ़िया बनी है।
नेक्स्ट लाल मिर्ची की चटनी बनाएंगे। तो Makki ki roti के साथ लहसुन की लाल चटनी बहुत अच्छी लगती है। तो उसके लिए ये मैंने एक इंच अदरक ली है, एक चौथाई कप लहसुन और एक कप गीली लाल मिर्ची। जार में एक चम्मच जीरा लेंगे, टेस्ट के अनुसार नमक, और ये जो हमने अदरक लहसुन और गीली लाल मिर्ची ली है ये सभी इसमें डाल देंगे।
मैं इसमें पानी नहीं डाल रही हूँ, अगर आपको पानी की आवश्यकता लगे तो ही आप इसमें डालें और इसे हमें दरदरा पीसना है। तो ये देखिए, मैंने इसे बिल्कुल बारीक नहीं पीसा है, इसे हमने इस तरह से दरदरा रखा है और इसका कलर भी देखिए कितना अच्छा आया है। अब मक्की की रोटी बनाने के लिए ये मैंने तीन कप मक्की का आटा लिया है। ये आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगा। तो ये मैंने बारीक आटा लिया है। दो तरह के आटे आते हैं, मोटे और बारीक। तो ये मैंने स्पेशल रोटी का आटा लिया है। इसे अच्छी तरह से हम छान लेंगे ताकि रोटी सफाई की बने। और ये देखिए मक्की के ये जो छिलके हैं इसे हम हटा देंगे। आटे में आधा चम्मच शक्कर डालेंगे, ये ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो इसे स्किप कर सकते हैं। और आधा चम्मच नमक। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब ये जो आटा है इसे हम दो भाग में डिवाइड कर लेंगे, मतलब दो भाग कर लेंगे इसके। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे। तो ये मैंने गुनगुना पानी लिया है, बहुत ज़्यादा गर्म पानी नहीं लेना है। इसका हम सॉफ्ट डो बना लेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी डालते जाएंगे। और आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप इस तरह से थोड़ा सा आटा लें, मतलब चार से पाँच रोटी बन जाए इतना आटा लें और थोड़ा-थोड़ा करके आप इस तरीके से लगा लें। आप चाहें तो एक या दो रोटी बन जाए इतना आटा भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए, आप हाथ से इसे इस तरीके से करिए। इसे अच्छे से हम मसल लेंगे ताकि जो रोटी है वो एक जैसी बने। रोटी बनाने में हमें बिल्कुल भी दिक्कत नहीं हो। थोड़ा सा पानी और डाल देते हैं और इसको अच्छी तरह से हम, मतलब इसमें क्रैक्स बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए, इस तरीके से हम लगा लेंगे। तो ये देखिए कितना बढ़िया हमारा डो बनकर तैयार हो गया है। अब इसमें से हम थोड़ा सा आटा लेंगे, मतलब हम छोटी लोई बनाएंगे। छोटी रोटी बनाकर मैं आपको बता रही हूँ ताकि आपको बनाने में आसानी हो। तो इसका हम एक पेड़ा बना लेते हैं। ये देखिए, और अब हम इसे हाथ से इस तरीके से थोड़ा सा थपथपा देंगे।
इसे सूखे आटे से अच्छी तरह से कोट कर देंगे। इसमें सूखा आटा एक ही बार लगाते हैं तो आप अच्छे से इसे कोट कर लें। और अब हम देखिए ये जो चारों उंगलियां हैं बस इसी का यूज़ करेंगे, बस इतना पोर्शन ही हम यूज़ करेंगे। हथेली का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है, बस इतना ही पोर्शन हम यूज़ करेंगे। तो देखिए इस तरीके से आप इसे हल्का हल्का सा दबाते जाएं और इसे घुमाते जाएं। ये बहुत आसानी से बन जाएगी, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। बस रोटी इस तरह से घूमना चाहिए। तो आप इस तरीके से इसे दबाते जाएं और घुमाते जाएं। और ये देखिए इसके जो कॉर्नर्स हैं ये थोड़े क्रैक्स हो रहे हैं, तो इस तरीके से आप उंगलियों से इसे दबा दें तो इससे रोटी आपकी बिल्कुल सफाई की बनेगी। आप इस तरीके से अगर फर्स्ट टाइम बना रहे हैं तो इसी तरह से आप छोटी सी रोटी बनाएं, बहुत आसानी से बनेगी ये। तो ये देखिए हमारी छोटी सी मक्की की रोटी बनकर तैयार हो गई है। अब ये देखिए आपको रोटी उठाना नहीं है, आपको इस तरीके से हाथ में लेना है क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट होती है, टूट सकती है। तो आप इसे गरम तवे पर डाल दें। ये मेरा मिट्टी का तवा है, अगर आपके पास लोहे का तवा है तो आप उस पर भी बना सकते हैं। इस पर थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसे फैला देंगे ताकि जो सूखा आटा है वो भी इस पर चिपक जाए। और अभी हमें गैस की फ्लेम तेज़ ही रखना है। दो मिनट हो गए हैं और रोटी हल्की सी नीचे से सिक चुकी है, तो इसे हम इस तरीके से पलट देंगे। और गैस की फ्लेम हमें अभी भी तेज़ ही रखना है। और ये देखिए नीचे की साइड भी हल्के से दाग हो गए हैं, मतलब नीचे से भी सिक चुकी है। तो अब हम इसे जैसे गेहूं की रोटी हम सेकते हैं डायरेक्ट गैस पर, ऐसे ही सेक लेंगे इसे भी। तो ये देखिए हमारी मक्की की छोटी सी रोटी कितनी बढ़िया फूल कर तैयार हो गई है। अब मैं आपको एक बड़ी रोटी भी बनाकर बताती हूँ। तो ये जो बोल्ड है हमारा, इस पे भी हम थोड़ा सा सूखा आटा फैला देंगे, इस तरीके से फैला देंगे। और सेम उसी तरीके से जैसे मैंने आपको उंगली से बताया था उसी तरीके से हम इसे फैलाते जाएंगे और बड़ी करते जाएंगे। तो ये देखिए इतना अच्छा डो था कि रोटी हमारी बिल्कुल भी टूट नहीं रही है। बस आपको ये ध्यान रखना है कि जो आटा है वो बहुत ज़्यादा गीला ना हो, अगर गीला हो जाएगा तो भी रोटी नहीं बनेगी।
अगर आपसे रोटी पतली नहीं हो रही है तो एक तरीका मैं आपको और दिखाती हूँ कि ये जो बेलन है इससे आप चारों साइड हल्का हल्का सा घुमा दें। इसमें ताकत बिल्कुल भी नहीं लगाना है क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट आटा रहता है मक्की का। तो हल्का हल्का सा आप चारों साइड इस तरीके से घुमा दें तो आपकी रोटी एकदम पतली बनेगी। आप एक रोटी मक्की की बना लें, उसके बाद तवे को साफ़ करें, फिर उस पर दूसरी रोटी डालें। ये हमने जो बड़ी रोटी बनाई थी उसे अब डाल देंगे हम। सेम उसी तरीके से डालेंगे और इस पर हल्का सा पानी लगा देंगे। तो ये देखिए हमारी बड़ी रोटी भी बनकर तैयार हो गई है। इसे भी हम सेम उसी तरीके से सेक लेंगे। ये देखिए रोटी कितनी अच्छी फूली है। अगर इसमें क्रैक्स आएंगे तो आपकी रोटी नहीं फूलेगी। इसमें बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं आया तो देखिए कितनी बढ़िया फूली है रोटी।
अब हम इसमें घी लगाएंगे। तो घी इसमें अच्छी तरह से लगाएं। देखिए इस तरीके से आप इसमें घी लगाएं तो घी अंदर तक जाएगा। रोटी में घी जितना अच्छा आप डालोगे उतनी टेस्टी लगेगी रोटी। तो इस तरीके से आप अच्छे से इसमें घी लगाएं। तो ये देखिए बिल्कुल इजी तरीके से हमारी Makki ki roti बनकर तैयार हो गई है।